दोस्तों दिल ही जीत लिया इसके Antutu benchmark scores ने। टेम्परेचर 10 मिनट में 15 डिग्री बढ़ गया, 47 तक चला गया। शायद 10 मिनट और खेलता तो इस पर अंडा भी फ्राई हो जाता। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, welcome to Kharedari। मेरा नाम तैयब है और ये है Samsung Galaxy A22 का गेमिंग रिव्यू और इसका pubg test. दोस्तों Samsung Galaxy A22 recently Pakistani market में काफ़ी ज़्यादा प्राइस रेंज में लॉन्च कर दिया गया। अब दो वेरिएंट्स में आया है, चार जीबी वाले वेरिएंट की प्राइस है चालीस हज़ार नौ सौ रुपये, जबकि छः जीबी वाले वेरिएंट की प्राइस रखी गई है तिरतालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये। अब दोस्तों ये प्राइस इनके अपने ही मॉडल Samsung A32 से भी ज़्यादा है, जो कि इस वक्त मार्केट में चालीस हज़ार रुपये का है और उसके बिल्ड और फीचर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं इस फ़ोन से। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पे इसके कुछ मैं फीचर्स आपको बताता चलूँ। यहाँ पे आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है जिसमें नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट रखा गया है, साथ ही साथ यहाँ पे सेवन ट्वेंटी पी का डिस्प्ले रखा गया है। तो डेफिनेटली इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में सेवन ट्वेंटी पी का डिस्प्ले जस्टिफाई नहीं करता। अब दोस्तों यहाँ पे पाँच हज़ार एम एच की बैटरी रखी गई है, पंद्रह वाट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट रखी गई है, एक गेमिंग सीरीज का चिपसेट रखा गया है जो कि इससे पहले हमने बीस से बाईस हज़ार वाले डिवाइसेस में भी देखा। लेकिन अच्छी खबर यह है कि अब वही वाला चिपसेट आपको यहाँ पे इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली यार इस चिपसेट में कुछ ना कुछ इन्होंने इंप्रूव करवाया होगा और कुछ ना कुछ ऐसा रखा होगा कि गेमिंग इससे बहुत कमाल होने वाली है, क्योंकि दोस्तों बीस हज़ार रुपये का फ़र्क है तो डेफिनेटली यार यहाँ पे चिपसेट में स्पेशली मीडियाटेक से तैयार करवाया होगा। तो आज करेंगे हम इसमें गेमिंग टेस्ट, चेक करेंगे कि वाइल गेमिंग फ़ोन लैग तो नहीं करता, वाइल गेमिंग फ़ोन हीट तो नहीं होता, बैटरी की क्या सिचुएशन रहती है, इन सारी चीज़ों को टेस्ट आउट करेंगे आज की हम इस वीडियो में। तो इससे पहले कि हम वीडियो को स्टार्ट करें, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अच्छी ना भी लगे तो एंड तक देख के ज़रूर बताइएगा कि मैं अपनी वीडियोस को मजीद अच्छा कैसे कर सकता हूं। तो अब आप लोगों को ज़्यादा बोर नहीं करता और हम चलते हैं Samsung Galaxy A22 के गेमिंग रिव्यू की तरफ। ओके जी, तो आज हमारे पास Samsung का Galaxy A22। अब दोस्तों यहाँ पे इसकी बिल्ड क्वालिटी और इसके बाकी सारे फीचर, जितने शानदार शानदार फीचर थे वो सब मैंने इसकी अनबॉक्सिंग और इसके फुल रिव्यू में कवर किए हैं। ऊपर आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, ज़रूर देख लेना। ये वीडियो देखने के बाद आप लोगों को सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले डिस्प्ले की बात करें तो सुपर एमोलेड डिस्प्ले लगाया गया है, जहाँ पे आपको नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बुरी खबर यह है कि आपको सेवन ट्वेंटी पी का डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जिसमें आपको बेजल्स तो काफ़ी थिन मिलेंगे लेकिन चिन काफ़ी मोटी सारी मिलेगी। अब इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में आपको सेवन ट्वेंटी पी का डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। दोस्तों ये काफ़ी दुख की बात है। अब दोस्तों यहाँ पे इसके इंटरनल स्पेक्स की बात करें तो चार जीबी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जीबी बिल्ट इन स्टोरेज है। याद रहे कि ये स्टोरेज E M M C five point one पे बेस्ड है, यानी कि यहाँ पे U F S three point one या टू पॉइंट वन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में। अब दोस्तों यहाँ पे इसके अगर हम Antutu benchmark scores की बात करें तो दोस्तों दिल ही जीत लिया इसके Antutu benchmark scores ने। दोस्तों इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में आपको Antutu benchmark scores देखने को मिल रहे हैं सिर्फ और सिर्फ एक लाख सत्तर हज़ार। अब दोस्तों ये टेस्ट एसी में किया गया, यानी कि कूल टेम्परेचर में किया गया, स्टिल इसका Antutu benchmark scores एक लाख सत्तर हज़ार आया है। अगर मैं इसको गर्मी में कर देता तो शायद ये डेढ़ लाख से भी नीचे चल जाता। अब दोस्तों यहाँ पे मेंशन करता जाऊँ कि चालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में हमें तकरीबन तीन साढ़े तीन लाख Antutu benchmark scores देखने को मिल जाते हैं। लेकिन भाई Samsung है, ब्रांड है यार, ऐसी बात थोड़ी है, ये एक लाख सत्तर हज़ार में भी चलेगा, कोई मसले वाली बात नहीं है। अब दोस्तों आगे चल के यहाँ पे हम बात कर लें इस वक्त इसकी बैटरी की, तो इस वक्त इसकी बैटरी है फिफ्टी वन परसेंट और डिवाइस के हम टेम्परेचर की अगर इस वक्त बात कर लें तो हमारे रूम टेम्परेचर है इस वक्त थर्टी वन। अगर डिवाइस के टेम्परेचर की बात कर लें तो यहाँ पे थर्टी थ्री पॉइंट नाइन है फ्रंट साइड पे। टॉप साइड की बात कर लें तो यहाँ पे भी थर्टी थ्री पॉइंट नाइन है। बैक साइड की बात कर लें तो यहाँ पे आपको थर्टी वन पॉइंट वन देखने को मिलेगा और कैमरा बम्प की बात कर लें तो यहाँ पे थर्टी टू पॉइंट सिक्स देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे pubg को कर लिया मैंने इंस्टॉल और इसको चला के देखते हैं कि भाई गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी होगी। डेफिनेटली यार Samsung ने मीडियाटेक से खुद चिपसेट तैयार करवाया, कुछ ऑप्टिमाइजेशन करवाई है, कुछ अपग्रेड करवाया, तो परफॉर्मेंस तो अच्छी होगी। दोस्तों pubg को कर लेते हैं स्टार्ट और जैसे ही गेम स्टार्ट होती है मैं आप लोगों के साथ दोबारा से मिलता हूँ। जी हाँ दोस्तों, हमारी गेम यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। तो सबसे पहले चलते हैं हम इसकी सेटिंग्स में और देखते हैं किस तरह की ग्राफिक्स को सपोर्ट करता है ये फ़ोन। तो दोस्तों यहाँ पे आपको स्मूथ में लो, मीडियम, हाई और अल्ट्रा फ्रेम रेट्स की सपोर्ट देखने को मिलेगी। बैलेंस्ड की बात करें तो यहाँ पे भी आपको लो, मीडियम, हाई और अल्ट्रा फ्रेम रेट्स की सपोर्ट देखने को मिलेगी। एच डी की बात करें तो यहाँ पे आपको मैक्सिमम हाई फ्रेम रेट्स देखने को मिलेंगे। अब एच डी आर की बात करें तो यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, अल्ट्रा एच डी मोड भी अवेलेबल नहीं है और यू एच डी मोड भी अवेलेबल नहीं है। अब दोस्तों आगे चल के चेकआउट कर लेते हैं कि इसमें जायरो की सपोर्ट अवेलेबल है कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको जायरो की सपोर्ट देखने को मिलेगी, तो मैं इसको ऑन कर लेता हूं और चेक करेंगे कि भाई जायरो का एक्सपीरियंस कैसा रहता है। अब दोस्तों यहाँ पे, अ, टी डी एम मोड को हम सेलेक्ट करेंगे और टी डी एम मोड में खेल के देखेंगे कि भाई गेम की सपोर्ट कैसी रहती है, वाइल गेमिंग आपको लैग तो देखने को नहीं मिलता और क्या रहती है बैटरी की कंडीशन। अब जैसे ही गेम स्टार्ट होती है मैं आप लोगों के साथ दोबारा से मिलता हूँ। जी हाँ दोस्तों, हमारी गेम यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पे जायरो को टेस्ट आउट कर लेते हैं। दोस्तों जायरो की सपोर्ट मुझे डेफिनेटली काफ़ी ज़बरदस्त लग रही है और मुझे किसी किस्म का जायरो में डिले देखने को नहीं मिल रहा। अब दोस्तों याद रहे कि यहाँ पे आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे जायरो को मैं बंद कर रहा हूँ क्योंकि आपका भाई बिल्कुल नोबड़ा है जायरो में, तो जायरो को बंद कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे ब्राइटनेस को भी थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ ताकि आप लोगों को एक्सपीरियंस ज़रा अच्छा आए। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ क्लियर करता जाऊँ कि स्क्रीन इसकी डेफिनेटली काफ़ी ब्राइट है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले है और यहाँ पे नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट लगाया गया है। अब थोड़ा थोड़ा सा मुझे स्टार्ट में लैग देखने को मिला, लेकिन पॉसिबल है, अ, कि ये कंपाइलिंग हो रही हो और ये आगे जाके ठीक हो जाए। दोस्तों अब यहाँ पे अगर हम कलर्स की बात करें तो कलर्स मुझे काफ़ी हद तक बेहतर नज़र आ रहे हैं क्योंकि यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले लगाया गया तो एमोलेड डिस्प्ले के आपको कलर्स अच्छे देखने को मिलते हैं। अब डिस्प्ले की बात करूँ तो यहाँ पे इस वक्त तक का एक्सपीरियंस मुझे काफ़ी स्मूथ लग रहा है। डिस्प्ले यहाँ पे काफ़ी स्मूथ तरीके से वर्क कर रहा है और मुझे अभी तक डिस्प्ले में कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा। अब दोस्तों, अ, यहाँ पे इस वक्त डिवाइस काफ़ी लैग फ्री चल रही है। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आप लोगों को क्लियर करता जाऊँ कि Samsung का जो अपना यूआई है थ्री पॉइंट वन, ये काफ़ी ऑप्टिमाइज्ड है और इसकी सपोर्ट काफ़ी ज़बरदस्त होती है। जी हाँ दोस्तों, हमने दो किल भी कर दिए और डिवाइस यहाँ पे अभी तक काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्म कर रही है। मुझे अभी तक किसी किस्म का फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिल रहा, किसी किस्म का लैग देखने को नहीं मिल रहा। दोस्तों यहाँ पे अब मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे मीडियाटेक का हीलियो जी एटी चिपसेट लगाया गया है। अब दोस्तों जी एटी आपको काफ़ी सारी सस्ती डिवाइसेस में भी देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में देखने को मिल रहा है। ये चीज़ मुझे काफ़ी हर्ट कर रही है कि डेफिनेटली यार कि आपको जो चिपसेट बीस बाईस हज़ार वाली डिवाइसेस में देखने को मिलता है वो आपको यहाँ पे इकतालीस हज़ार रुपये में देखने को क्यों मिल रहा है। ये काफ़ी हर्टिंग पॉइंट है और ये काफ़ी बुरा फील हो रहा है मुझे। बहरहाल दोस्तों यहाँ पे डिवाइस की परफॉर्मेंस अभी तक मुझे ठीक लग रही है। थोड़ा थोड़ा सा मुझे हीट होता नज़र आ रहा है सिस्टम, लेकिन वो हम गेम के एंड पे चेक करेंगे कि भाई कितना हीट हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पे एंजॉय करें आप थोड़ा सा गेम प्ले को और गेम के एंड पे देखते हैं कि भाई हमारी क्या पोजीशन रहती है, डिवाइस की क्या पोजीशन रहती है और हम गेम जीतते हैं या नहीं। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पे डिस्प्ले थोड़ा सा रिस्पॉन्सिव होने लग गया है। मैं इसको आ, मतलब थोड़ी सी डिवाइस हीट हो रही है और डिस्प्ले थोड़ा सा रिस्पॉन्सिव हो रहा है। दोस्तों यहाँ पे मीडियाटेक का हीलियो जी एटी में अब इतनी ही जान है, बहुत ज़्यादा आप एक्सट्रीम गेमिंग नहीं कर सकते इसमें आ, लेकिन ओवरऑल मुझे यहाँ पे डिवाइस की ऑप्टिमाइजेशन अच्छी लग रही है, लेकिन डिवाइस थोड़ी थोड़ी सी हीट हो रही है, लेकिन एग्जैक्ट पता चलेगा भाई गेम के एंड पे कि भाई क्या पोजीशन रहती है। ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे ये देखें, अब आपको फ्रेम ड्रॉप भी थोड़ा सा देखने को मिल रहा होगा और थोड़ा थोड़ा सा आपको डिवाइस में लैग देखने को मिल रहा है, क्योंकि डिवाइस थोड़ी थोड़ी सी हीट होना शुरू हो गई है। तो यहाँ पर आपको ये वाले इशूज़ इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में देखने को मिलेंगे। हम गेम जीत भी चुके हैं। आपके भाई ने कर दिए ग्यारह किल इतनी थकी हुई डिवाइस में। स्टिल यहाँ पे परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बुरी नहीं थी, लेकिन इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज वाली भी परफॉर्मेंस नहीं थी। डिवाइस थोड़ा थोड़ा सा हीट हुई, थोड़ा थोड़ा सा मुझे लैग देखने को मिला जब हमने आधी गेम खेली, यानी कि पाँच सात मिनट के बाद हमें मुझे थोड़ा थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप और लैग देखने को मिलने लग गया था। अब दोस्तों यहाँ पर डिवाइस का टेम्परेचर चेक कर लेते हैं और तकरीबन मैं बताता चलूँ कि हमने दस मिनट की गेमिंग की है, दस से बारह मिनट की गेमिंग की है और इस वक्त बैटरी रह गई है आपकी सिर्फ और सिर्फ फोर्टी एट परसेंट। और अगर डिवाइस का टेम्परेचर चेक करें तो इस वक्त बैक साइड पे 38.6, जी हाँ दोस्तों तकरीबन सात डिग्री बढ़ा है और सामने और कैमरा बम्प पे 47.2, लिटरली 47.2 दोस्तों ये अखीर हो गई है। स्क्रीन की बात करें तो यहाँ पे 41.4 और टॉप साइड की बात करें तो यहाँ पे 46.2। दोस्तों डिवाइस सिर्फ 10 से 12 मिनटों में इतना ज़्यादा हीट हो गई है, ये मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। डेफिनेटली Samsung का वन you आई जो है ये काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ है और इसके बारे में मेरी काफ़ी अच्छी राय थी कि भाई ये ऑप्टिमाइजेशन की वजह से अच्छा परफॉर्म करेगा, लेकिन इतनी ज़्यादा हीटिंग इशू इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में, पहले ही आप चार जी बी दे रहे हैं और उसके बाद इकतालीस हज़ार रुपये में आप इतनी ज़्यादा हीटिंग इशू भी दे रहे हैं। तो डेफिनेटली दोस्तों इस पॉइंट में मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि Samsung Galaxy A twenty two किसी भी हिसाब से वैल्यू फॉर मनी नहीं है, ना इसमें अच्छी गेमिंग हो सकती है, ना इसका डिज़ाइन कोई बहुत ज़्यादा आउट क्लास है, ना इसका डिस्प्ले बहुत ज़्यादा आउट क्लास है। तो डेफिनेटली यार ये डिवाइस टोटली ओवर प्राइस है। ये डिवाइस अगर तीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में हो तो फिर भी मैं कह सकता हूँ कि हमें समझ आती है, लेकिन डेफिनेटली इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में ये डिवाइस लेना बेवकूफ़ी है। और हाँ, यहाँ पे एक और चीज़ बताता चलूँ कि भाई ये टेम्परेचर एसी रूम में टेस्ट हो रहा है, आ, मतलब मैं तंदूर के पास बैठ के टेस्ट नहीं कर रहा। यहाँ पे अगर इस वक्त हम रूम टेम्परेचर की बात करें तो 32 है। अब डिवाइस का टेम्परेचर 10 मिनट में 15 डिग्री बढ़ गया, 47 तक चला गया। शायद 10 मिनट और खेलता तो इस पर अंडा भी फ्राई हो जाता। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।